Students, Digi lessons from the house of Navankur में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आज हम विषय सामाजिक विज्ञान की पुस्तक सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन के शहरी क्षेत्र में आजीविका भाग दो के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, ये आप चित्र देख रहे हैं। महानगरों में कॉल सेंटरों में काम करना रोज़गार का एक नया क्षेत्र है। उपभोक्ता उपभोक्ता खरीदार को कहते हैं। उपभोक्ता टीवी, फ्रिज जैसे सामानों को खरीदते हैं। बैंक और फ़ोन जैसी सेवाओं का उपयोग करते हैं। कॉल सेंटर एक केंद्रीकृत दफ्तर, जिसे ऑफ़िस भी कहते हैं, है। जहाँ एक ही जगह से उपभोक्ताओं की समस्याओं और उससे जुड़े सवालों से संबंधित जानकारी दी जाती है। कॉल सेंटर प्राय हालनुमा कमरों में चलाए जाते हैं, जैसा कि ये हाल आप चित्र में देख रहे हैं। उनमें अलग अलग खाने बने रहते हैं। वहाँ कंप्यूटर, टेलीफोन, हेडफोन और स्पीकर लगे रहते हैं। भारत इस क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण केंद्र बन गया है। यहाँ न केवल भारतीय कंपनियाँ बल्कि विदेशी कंपनियाँ भी अपने कॉल सेंटर खोलती हैं। विदेशी कंपनियों के आकर्षण का कारण है यहाँ अंग्रेजी बोलने वाले लोग आसानी से और कम वेतन पर मिल जाते हैं। अब हम इस पाठ के प्रश्नों के उत्तरों के बारे में पढ़ेंगे। पहला प्रश्न है, नीचे लेबर चौक पर आने वाले मजदूरों की ज़िंदगी का विवरण दिया गया है। इसे पढ़िए और आपस में चर्चा कीजिए कि लेबर चौक पर आने वाले मजदूरों के जीवन की क्या स्थिति है। लेबर चौक पर जो मजदूर रहते हैं, उनमें से ज़्यादातर अपने रहने की स्थायी व्यवस्था नहीं कर पाते और इसलिए वे चौक के पास फुटपाथ पर सोते हैं या फिर पास के रात्रि विश्राम गृह, जिसे रैन बसेरा कहते हैं, में रहते हैं। इसे नगर निगम चलाता है और इनमें छः रुपया एक बिस्तर का प्रतिदिन किराया देना पड़ता है। सामान की सुरक्षा का कोई इंतज़ाम न रहने के कारण वे वहाँ के चाय या पान बीड़ी वालों की दुकानों को बैंक के रूप में इस्तेमाल करते हैं। उनके पास वे पैसा जमा करते हैं और उनसे उधार भी लेते हैं। वे अपने औजारों को रात में उनके पास हिफाजत के लिए छोड़ देते हैं। दुकानदार मजदूरों के सामान की सुरक्षा के साथ ज़रूरत पड़ने पर उन्हें कर्ज भी देते हैं। इसका उत्तर है, लेबर चौक पर आने वाले मजदूरों के पास स्थायी काम नहीं होता है। वे दिहाड़ी मजदूर होते हैं और विभिन्न तरह का काम करते हैं, जैसे मकान बनाने का काम करने वाले राजमिस्त्री, घरों में रंग पेंट करने वाले मिस्त्री, फर्नीचर का काम करने वाले मिस्त्री, प्लम्बर का काम करने वाले, वजन उठाने या खुदाई का काम करने वाले मजदूर इत्यादि। स्थायी काम न होने के कारण गरीबी में जीवन व्यतीत करते हैं। इनके रहने और खाने की कोई स्थायी व्यवस्था नहीं होती है और जिसे काम नहीं मिलता है उसे पूरा दिन लेबर चौक पर ही बैठे रहना पड़ता है और शाम को खाने के लिए रुपया उधार लेना पड़ता है और जब कई दिनों तक लगातार काम नहीं मिलता है तो कभी कभी भूखे पेट भी सोना पड़ता है। इनके साथ कार्यस्थलों पर अच्छा व्यवहार नहीं किया जाता है। निश्चित समय से अधिक समय तक काम करवाया जाता है और सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम मजदूरी से कम मजदूरी दी जाती है। इस प्रकार इनका जीवन काफ़ी कठिन होता है। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित तालिका को पूरा कीजिए और उनका काम किस तरह से अलग है, इसका वर्णन कीजिए। इसका उत्तर है बच्चू मांझी। इनके काम की जगह है सड़क। आय कुछ नहीं है, काम की सुरक्षा नहीं है, सुविधाएँ नहीं है, स्वयं का काम या रोजगार स्वयं का काम करते हैं। दूसरा है हरप्रीत और वंदना। इनके काम की जगह शोरूम है। आय अच्छी आय लेकिन निश्चित नहीं। काम की सुरक्षा हाँ, सुविधाएँ कार और फ्लैट खरीद लिया है। स्वयं का काम या रोजगार स्वयं का काम। इस तरह तीसरा है निर्मला।
इनके काम की जगह कपड़े सिलने की फैक्ट्री। आय अस्सी रुपया प्रतिदिन। काम की सुरक्षा नहीं, सुविधाएँ नहीं, स्वयं का काम या रोज़गार रोज़गार। अगला है सुधा। इनके काम की जगह नहीं, आय नहीं, काम की सुरक्षा हाँ, सुविधाएँ भविष्य निधि, छुट्टियाँ, परिवार के लिए चिकित्सा सुविधाएँ, स्वयं का काम या रोज़गार रोज़गार। अगला प्रश्न है, एक स्थायी और नियमित नौकरी अनियमित काम से किस तरह से अलग है? एक स्थायी और नियमित नौकरी करने वाले की एक निश्चित मासिक आय होती है। स्थायी कर्मचारी होने के कारण विभिन्न प्रकार की सुविधाएँ भी मिलती हैं, जैसे भविष्य निधि, छुट्टियाँ, परिवार के लिए चिकित्सा सुविधाएँ, मकान या मकान का किराया इत्यादि। काम करने का निश्चित समय और घंटे निश्चित होते हैं, जबकि अनियमित कर्मचारी की मासिक आय निश्चित नहीं होती है। वह जितने दिन काम करता है उतने दिनों का पैसा मिलता है। कोई निश्चित छुट्टी नहीं होती है। किसी भी प्रकार की सुविधाएँ नहीं मिलती हैं। काम, समय और घंटे निश्चित नहीं होते हैं। काम की भी सुरक्षा नहीं होती है। अगला प्रश्न है, सुधा को अपने वेतन के अलावा और कौन से लाभ मिलते हैं? इसका उत्तर है, सुधा को वेतन के अलावा निम्नलिखित लाभ मिलते हैं। पहला है रविवार और राष्ट्रीय अवकाश छुट्टियाँ। दूसरा है वार्षिक छुट्टियाँ। तीसरा है परिवार के लिए चिकित्सा सुविधाएँ और बीमार होने पर चिकित्सा अवकाश। चौथा है भविष्य निधि की सुविधा। अगला प्रश्न है, नीचे दी गई तालिका में अपने परिचित बाजार की दुकानों या दफ्तरों के नाम भरें कि वे किस प्रकार की चीज़ें या सेवाएँ मुहैया कराते हैं। इसका उत्तर है दुकानों या दफ्तरों के नाम। पहला है सुनील डेयरी, इसमें दूध और दूध से बनी वस्तुएँ। दूसरा है गैस एजेंसी, खाना पकाने के लिए एलपीजी गैस की बुकिंग और डिलीवरी। तीसरा है दिल्ली जल बोर्ड, दिल्ली में पानी की सप्लाई। चौथा है एनडीपीएल, उत्तरी दिल्ली में बिजली की सप्लाई, अस्पताल, विभिन्न प्रकार की चिकित्सा सुविधाएँ। अगला प्रश्न है, जो बाज़ार में सामान बेचते हैं और जो सड़कों पर सामान बेचते हैं, उनमें क्या अंतर है? उत्तर है, बाज़ार में सामान बेचने वाली। नंबर एक, बाज़ार में सामान बेचने के लिए छोटी तथा बड़ी दुकानें होती हैं। नंबर दो, बाज़ार में दुकानें पक्की होती हैं, जिनके पास व्यापार करने का लाइसेंस होता है। नंबर तीन, बाज़ार में दुकानों पर अलग अलग चीज़ें बेची जाती हैं। नंबर चार, ज़्यादातर व्यापारी अपनी दुकान खुद संभालते हैं और कभी कभी वे कई लोगों को सहायक या मैनेजर के रूप में भी रख लेते हैं। अब सड़क पर सामान बेचने वाले। नंबर एक, सड़क पर सामान बेचने वालों की दुकान खंभों पर तिरपाल या प्लास्टिक चढ़ाकर बनाई जाती है। यह अस्थाई दुकान होती है। नंबर दो, ये अपने ठेले या सड़क की पटरी पर प्लास्टिक बिछाकर भी काम चलाते हैं। नंबर तीन, सड़कों पर बनी इन अस्थाई दुकानों को पुलिस कभी भी हटाने के लिए कह सकती है। नंबर चार, सड़क पर सामान बेचने वाले स्वयं अपने परिवार के साथ मिलकर सामान बनाते हैं या स्थायी रूप से ही यह सामान बनाया जाता है। अगला प्रश्न है, आपको क्या लगता है कि फैक्ट्रियाँ या छोटे कारखाने मजदूरों को अनियमित रूप से काम पर क्यों रखते हैं? इसका उत्तर है, फैक्ट्रियाँ या छोटे कारखाने मजदूरों को अनियमित काम पर इसलिए रखते हैं ताकि उन्हें अधिक से अधिक लाभ हो सके। जब मालिक को बहुत सारा काम मिलता है या फिर किसी विशेष मौसम में काम मिलता है तो उन्हें कारीगरों या मजदूरों की आवश्यकता होती है। ऐसी स्थिति में वे उन्हें काम पर रख लेते हैं और जब काम की कमी होती है तो उन्हें हटा दिया जाता है। अगला प्रश्न है, क्या आप यह मानेंगे कि दूसरों के घरों में काम करने वाली महिलाएँ भी अनियमित मजदूरों की श्रेणी में आती हैं? क्यों?
एक ऐसी कामगार महिला के दिन भर के काम का विवरण दीजिए। इसका उत्तर है, दूसरों के घरों में काम करने वाली महिलाएँ भी अनियमित मजदूरियों, मजदूरों की श्रेणी में आती हैं, क्योंकि उन्हें कभी भी हटाया जा सकता है या बदला जा सकता है। कामगार महिलाएँ लोगों के घरों में काम करने आती हैं और वे सारा काम संभालती हैं, जैसे घर की सफ़ाई, कपड़े धोना, खाना बनाना, बर्तन धोना आदि। दोपहर में अधिक काम न होने के कारण वे आराम कर सकती हैं। सारा काम लगभग रात दस बजे तक खत्म होता है। इसी के साथ आपका अध्याय समाप्त हुआ। धन्यवाद।